देश में फैल रहे करोना बाइस से कई लोग अब तक संक्रमित हुएं जिनका इलाज अभी चल रहा है लेकिन इन कुछ नियुमों का पालन करने से हम इसे फैलने से रोक सकते हैं अपनी व्यक्तिकत स्वच्चता पर ध्यान दें साबुन और बहते पानी से लगातार अपने हाथ दोते हैं छींकते और खांसते समय रुमाल या टिश्यू से अपना मू ढखे और फिर उसे किसी बंग डब्बे में फेंक दें अगर किसी स्थान पर हाथ धोने की सुविधा ना हो तो अलकोहॉल आधारित सैनिटाइजर को अपने हाथों पर मले ऐसे समय में किसी भी तरह के फैट डायेट का पालन ना करें बलके अथिक मातरा में पोश्टिक आहार का सेवन करके अपनी इम्यूनिटी को मस्मूत बनाएं अनावश्यक यात्रा से परेज रखें बिमार लोगों से कम से कम एक मीटर की दूरी रखें बच्चों और बुजर्गों का खास खाया रखें क्योंकि इनकी संक्र में तोनी की संभावना सबसे ज्यादा है सारणने स्थानों पर बीर बाढ़ना बढ़ा है जितना होसे घर में रहकर काम करें बिना हाथ धोय अपने आखो या चेहरे को नाचुए अगर आपको खासी बुखार या सास लेने में दिक्कत हो तो किसी की संभर्क में ना आए तुरंट दॉक्टर से लिए ऐसे मुश्किल वक्त पर जरूरत है हम सब एक साथ मिलकर एक अच्छे नागरे के जिम्मदारी लिए ताकि इस वाइरस से दरने के बजाए साथधानी और सतर्पता से हमें सिला सके सुरक्षा के प्रदी हमारा एक कदम कई जिंदगियां बचा सकता है अगर हर एक नागरे के नियमों का पालन करके अपना योगदान दे तो साथ मिलकर यकीन आद हमें इस खत्रे को टाल सकते हैं सुस्त रहें, सुरक्षित रहें बहुत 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 बीवांद